Hello everyone, अगर आप competitive exam देते होंगे तो आपने गौर किया होगा कि एक question exam में आता है कि निमनिमे से कौन सा material अनुचुम्ब की है, अनुचुम्ब की पदार्थ है, तो option दिया रहता है oxygen, hydrogen, helium, nitrogen, उसमें से tick करना होता है, check करना होता है कौन सा option सही है, तो इसको याद करने का बहुत easy trick में लाया हूँ आज की इस विडियो में, तो आज का topic यही है, कुछ प्रमुख अनुचुम्ब की material, means paramagnetic material, तो paramagnetic materials को याद करने का कुछ trick है, ये, आ, कोसो, apple को, आ, कोसो, apple को, इस sentence को याद रख लीजिए आप, यही trick है हमारा, तो चलिए, start कर लेते हैं, देखते हम, आ स पहला यहां पर word आ रहा है, आ, तो आ से हो जाएगा, oxygen, आ आ रहा है, आ से oxygen, ठीक है, पहला oxygen, को, अगला है को, को से क्या हो जाएगा हमारा, को से देखिए आगे लिखाया है, chromium, ठीक, chromium, अगला है, so, सो से क्या होगा, सो से sodium, sodium, सो से, ठीक है, उसके बाद, आगे आ रहा है, एपल, एपल में से ए अलग है, और पल अलग है, ध्यान देजिएगा, इसको याद करते टाइम में, ए अलग है, और पल अलग है, ए से होगा, एलुमिनियम, ठीक है, ये से एलुमिनियम, और पल से प्लेटिनम, पल से प्लेटिनम, ठीक है, तो कौन-कौन से होगा है, यहाँ, को जो है, यहाँ ध्यान दिजिएका, को हमारा जो है, ये साइलेंट, को साइलेंट, ठीक है, को साइलेंट है, बाकी आ से ऑक्सिजन, को से क्रोमियम, सो से सोडियम, ए से एलुमिनियम, और पल से प्लेटिनम, ये सारे मेटेरियल्स अनचुम्बकिये मेटेरियल्स हैं, और एक property आप note कर लिजएगा अनचुम्बकी materials की property होती है, बहुत important है, याद रखेएगा हमेशा के लिए, कि इन अनचुम्बकी materials को, धियान दीजेगा इस बात पर, इन अनचुम्बकी materials को अगर चुम्बकी छेत्र में रखा जाए, means अनुचुम्बकी पदार्थों को मतलब पैरा मैगनेटिक मैटेरियल्स को अगर चुम्बकी छेतर में रखा जाए तो वे पैरा मैगनेटिक मैटेरियल्स वे अनुचुम्बकी पदार्थ चुम्बकी छेतर की दिसा में थोड़े से चुम्बकीत हो जाते हैं बगी तो इस पे टिक कर सकोगे आप oxygen, sodium, aluminium और platinum, okay?